So hey guys, welcome to my channel और कई लोगों की request आई थी कि एक video इस पर बना जाए कि आप लोग simply कैसे किसी भी game का live stream PUBG पर कर सकें और उस live stream में आपकी आवाज भी clear आने चाहिए कि कि कई ऐसे app प्लेश्टोर पर या फिर कहीं न कहीं आपको पता चला होगा तो उसमें आपको जो voice है या फिर वो game की voice है वो नहीं आ रही है जो sound है वो नहीं आ रही है तो मैं आज आपको एक essay आपके बारे में बताने वाला हूँ जिससे कि आप simply बिना किसी problem के live stream कर सकते हैं किसी भी game का आज मैं आपको PUBG का live stream करके अपने ही channel पे live demo दूँगा तो बिना किसी देरी के चलते हैं वीडियो को start करते हैं एप का link description में है और चलते हैं phone की screen पे और मैं आपको बता देता हूँ कि कौन कौन से settings आपको करनी है ताकि आप बिना किसी problem की PUBG का या फिर किसी भी game का live stream कर सकें so let's start the video so hey guys इस app का नाम है Omelette Arcade screen recorder live stream games तो इसका app का जो link है वो description में है आप इसको install करिए ये play store पे available है तो ये बिल्कुल safe है तो इसको मैंने install करके open कर लिया है और यहाँ पे आपको enter user id डालनी है तो यहाँ पर मैं अपना नाम लिखे दे रहा हूं जैसा कि मेरा instagram handle भी है यह तो यहाँ पर यह मतलब user name available है तो इसलिए green tick दिखा रहा है और मैंने ok कर दिया तो यहाँ पर लिखे आ रहा है मतलब पूछ रहा है कि आप कौन से games पसंद करते हैं ताकि उसी साब से optimize कर सके तो मैंने pubg पर टिक कर दिया है तो इसके बाद यहाँ पर यह कुछ permissions आपसे allow करेगा क्योंकि यह आपकी screen record करेगा live stream के लिए तो इसलिए आपको जितनी भी permissions मांगीगा वो सारी permissions इसको allow कर देनी है तो यहाँ पर मैं uses access में जाके इसको जो जो permission चाहिए वो सारी permissions दे चुका हूं और इसमें आपको धेर सारे features देखने के लिए मिलते हैं और according to me इसमें बहुत ज़्यादा मतलब कोई problem नहीं होती है और यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं एक home का option है एक live का option है और plus के icon प तो उसको ok करना है और यहाँ पर option खुलके आगे हैं कि आप कौन से चीज का live stream करना चाहते हैं तो मैंने यहाँ पर pubg select कर लिया है तो जैसे ही मैंने pubg select किया यहाँ पर यह open हो रहा है और यहाँ पर मुझे YouTube से पहले login करना पड़ेगा so make sure आप YouTube से login कर दीजे या फिर अगर आपको Facebook पर live stream करना है तो आप Facebook से login कर लिए उसके बाद जब आप दुबारा करेंगे तो आपको यहाँ पर मैंने अपने email ID है उससे मैंने login कर लिया है तो इसके बाद यहाँ पर यह अलाउ मांग रहा है तो यहाँ पर मैंने इसको allow कर दिया है और अब हमारी जो live stream है वो start ह हो चुकी है तो यहाँ पर यह लाइव स्ट्रीम का जो है वो option हमको दिखा रहा है कि live stream आपकी हो रही है तो यहाँ मैंने अपने गेम जो है वो open कर लिया है और गेम ओपन हो रहा है और जो live streaming है मेरी वो बिना किसी problem के चल रही है तो अभी game खुल जाता है उसके बाद हम दोब देखते हैं कि आगे क्या करना है कि आपको साइड में एक आइकन भी देखने के लिए मिल जाएगा जिसको आप करेंगे तो आपको जितनी भी सेटिंग्स हैं वह आपको देखने के लिए मिल जाएगा तो यहाँ पर मैंने जैसे ट्रेनिंग इस्टफ पूट अन किया और यहाँ पर आपको सारी सेटिंग्स देखने के लिए मिल जाती है जैसा कि आप वो यह फ्रेम जैसे कि मतलब कर यूट्यूबर फ्रेम लगा के उस पर नाम उनका आता है जैसे कि यहां पर साइड में कुछ भी लिखा हुआ आता है तो आप इसमें कॉस्टमाइज अपने कॉर्डिंग कर सकते हैं तो यहां पर मैं विभी में स्टार्ट हो चुकी है तो मैं आपको किकर करके दिखा दूँगा इसके बाद में मैं स्टार्ट करकर आपको दिखानेवाला हुए यहां रहे on तो उतने पर ही आपकी लाइव स्ट्रीम हो जाएगी बिना किसी प्राइब्लम के और अगर आप चाहता है कि आपका फेस भी साइड में दिखे जहां पर ये कालडून बना है लेफ्ट साइड में सबसे नीचे तो यहां पर आपका फेस भी आएगा तो उसको आप सेटिंग मे मिल जाएगा तो बिना किसी दिक्कत के आप जो जो चीज़ें आपको कस्टमाइज करनी है वो आप अपने कॉर्डिंग कर सकते हैं तो इस तरीके से आप लाइव स्ट्रीम अपना पब जी मोबाईल अगर आप अपने यूट्यूब चैनल अपने गेमिंग का बनाया तो उस चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कॉमेंट सेक्शन में मेरे से पूछ सकते हैं सो थैंक्यू मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू